रोलर कोस्टर का नाम हर किसी ने सुनाया और उसमें बैटने के लिए डर तो सब भी को लगता है तो आज हम भी निकल पड़े हैं ऐसे ही कुछ ट्रिल करने के लिए आस यूजवल हमारा 49 यूरो का टिकेट यहाँ भी काम आया तो बस दो ट्रेन चेंज करके हमारा डेस्टिनेशन आने ही वाला था वैदर तो मस था ही बट बाहर का सुन्दर नजारा देखने के लिए बस आपकी ट्रेन के खिड़की साफ होनी चाहिए अब जैसे म्यूनिक से दूर कंट्री साइड आते हो तो everything looks so beautiful, so elegant, just looking like a wow हम लोग अभी ओपर आमिर गाउ उतर गया है तो यहां से हम जाएंगे हाइक करके थोड़ा सा ही है तो वी डिट सम शापिंग इन लीडल कुछ खाने के लिए ओपर जाके यहां से हम अभी चल के जाएंगे केविल कार की तरह और फिर वहां से लिए केविल कार उपर जाने के लिए और नीचे आते टाइम, we will be coming by रोलर कोस्टर अब यह कोई टिपिकल रोलर कोस्टर नहीं जो इमाजिका जैसे अम्यूजमें या एडवेंचर पार्क में या फिर मेले में होता है यह तोड़ा अलग है और स्पेशल भी है तो ये है mountain roller coaster when I heard for the first time mountain में roller coaster अखिर concept क्या है so I'm excited as well as nervous so now we are going to take a ticket for this roller coaster so three tickets अगर आप लोको this is for 45 euro so ये basically 2023 summer का time table ये लोक ने कभी-कभी आप लेबल है उस हसाब से ये है हमारे tickets it's time to sit in the cable car जो मुविंग होती और उसमें आपको बैठना है finally अभी हम लोग केबल कार में बैठना है तो ऐसा होता है रोलर कोस्टर मैं ये नीचे वाला जो है वो साइकल टॉक है ये वाला भी साइकल टॉक है ये वाला भी साइकल टॉक है ये वाला भी साइकल केबल कार से बीच बीच में आपको रोलर कोस्टर का ट्रैक भी देखने मिलता है वैसे तो डिफिकल्टी लेवल काफी डीसेंट लग रहा है पर छब तक हम खुद एक्सपिरियंस नहीं करते तब तक ज्यादा ग्यान बातना भी सही नहीं होता केबल कार एकदम अराम से जा रही थी और टॉप पे जाने के लिए हमें करीब इन 20-25 मिनिट लगे समटाइम इट मेट एक लॉंगर कज उपर अगर कोच शुआ हो जाता है तो केबल कार बीच में स्टैंडबाई हो सकती है और हमारी भी केबल कार बीच में दो से तीन वार स्टॉप होई ती जिससे मुझे काफी ज्यादा बोर हुआ था उतरने के टान थोड़ा सा दफकल्टा सी लग झाह वरहता के थे सक ofकुझ ऩा सब्सका हिखर ठापática थोड़ा सादब लगतेक लिए तंसा करने कवें ना is not great but the view is nice यहां पर एक रस्तरांट है फिलाल तो एक ही ठीक रहा पता नहीं पर यहां पर यहां पर यहसे जर्मन कुजीन और इसे ट्राइक ट्राहाँ प्रोग करें सकते हैं लग्स के खिलान सबसी और उख भग देख सेट एक बटरेटलेग कर देख छूल करें वहाँ पे वो है, I think, some adventure thing. I think Joola देखके सबको पैटने का मन करता है, and so did I. We decided उपर सिफ 30 to 45 minutes spend करेंगे, और जो snacks लाया है, वो खाएंगे, और फिर रोलर कोस्टर से नीचे जाएंगे. Frankly, उपर कुछ खास करने जैसा नहीं है. ये बस फोटो के लिए अच्छा सा कॉर्नर था, so we utilized it. And now, finally, going towards roller coaster. हमारे पहले एक ग्रूप अल्रेडी वेटिंग में था, वैसे तो ज्यादा वेट नहीं करना पड़ा, cause minute-minute के gap पे, they send people down. आप इनकी तरह, केबल कार से नीचे जा सकते हो, या फिर हमारे जैसे roller coaster से, choice is completely yours. So the baggage, backpack, walking sticks, should not take on the board, like, जब याप अल्पाइन कोस्टर पे जाते हो, the bags आपको यहाँ पे छोडनी है, and then, वो, आपके जो बाग्स है, so they will just, put it here, ये हुप पे लागाखे, and they will send your bag नेचे जाके, हमारे bags जारे है, अभी हम जाएंगे अल्पाइन कोस्टर की तरफ, नेचे से सब रोलर कोस्टर लाता है, and then they get collected here, फर वहाँ पे, में श्टेशन पे जाके, you just have to sit, apply the brakes, and go down. So, before they send people down, the recorded announcement happens for the instruction about rules and regulations. The guy confirms with you, once you agree that you understood all the rules and show thumbs up on camera, then only he gives go ahead to accelerate the roller coaster. Since my husband came here for the second time, he knew that it's not really difficult to manage the brake with one hand, so with another hand, he took this video. I think even next time, I can use my phone to shoot the video, or else I will use our GoPro with chest mount or head mount. Brakes का control आपके हाथ में होता है, you can accelerate to maximum speed and go down in few minutes, and people do have such interesting records of reaching in less time. और अगर आप अराम से जाना चाहते हो, तो वो भी पॉसिबल है. बीच में 2 या 3 टॉन्स काफी DDS आता है, तभी तुड़ा सा डर लगता है, वरना मुझे काफी मजा आ राता. और हाँ, एंड में आपको आपका speed मशीन पे दिखता है. So, you can decide accordingly how you want to manage the speed. So, everything for the first time is scary or difficult, but once you do it, you would be like, it's so simple, and anyone can do that, right? After all, that's human mentality. सच मंझे काड़ाई, ति विटो केरी पाटिषी जात्य कर के है, साथ में थालो, साथ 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 साथ. ये, रुस्पाँ! ठीक कर शेथ काड़ गया एंड़े लेज़ाई, ड़नाइच्छत्य है, देंज़र्स और जात्यकर करे, ज्वाल्ड त्ट् त्रग मुफित है किषए दोच्ट च्रीचेट आपका थी इस चैन एक रिम कूनidas ... if you want— Legion Mauser if you want moderate adventure in your life then you can definitely come at this place it's one of a kind to experience and Livingman who stays in Munich or music to Germany definitely you should try is the alpine coaster I think alpine coaster stand here at many places you can search on google and accordingly find the one and take the most amazing experience out of it now we are going back home from koblin settle so i would highly recommend to visit this place let's see if it's open in winters we'll make a plan again with our friends so how was it i'm feeling to do it again yeah he wants to go again but it's fun yeah it's fun basically adventurous like to obir amir gao station se koblin settle is hardly 15 to 20 minutes of walk because we didn't have proper lunch so we bought some snacks from lidl to eat in train i'll look at where are you this train runs only till murnau which is like 35 to 40 minutes from obir amir gao and from murnau we need to board regional band means rb for munich so let me know in comments if you find this video informative and helpful bye we're signing off bye instagram